हेलो इस्टुएंट आज हम लोग क्लास 8 रिशनल नंबर चेप्टर वन में 1.1 का कोस्टन नंबर 4 डिसकस करेंगे अगर आपने इंट्रो वीडियो नहीं देखा है तो पहले आप इंट्रो वीडियो देख लिजिए रिशनल नंबर का जिससे आपको सवाल को समझने में काफी आसानी होगी ठीक है तो चलिए कोस्टन के तरब चलते हैं Find the Multiplicative Inverse of the Following तो Multiplicative Inverse कैसे निकलेगा तो थेवरी इसका ये है कि Multiplicative Inverse का Product 1 होता है तो जैसे कि माल लेते हैं अगर हमारा कोस्टन रहता है कि A upon B तो हम लोग इसका अंसर लिखेंगे B upon A ताकि दोनों का जो Product है वो कितना हो जाएगा वो अन हो जाएगा ठीक है तो ये है इसका थेवरी Inverse मतलब उल्टा होता है Reciprocal मतलब भी उल्टा होता है तो माइनस 13 का Multiplicative Inverse है Multiplicative Inverse is equal to minus 13 का हो जाएगा minus 1 upon 13 या minus 1 upon minus 13 ठीक है minus नहीं change होगा, sign change नहीं होगा सिर्फ ये जो है पलड़ जाएगा जैसे कि minus 13 upon 19 तो ये भी पलड़ जाएगा तो ये हो जाएगा 19 upon 13 अब ये minus को कहीं भी दे सकते हैं उपर बीच में minus में कहीं भी दे सकते हैं कहीं कोई दिक्कत नहीं है पलड़ गया उसी परकार जो है जैसे 1 upon 5 तो 1 upon 5 के लिए हम लोग क्या लिख सकते हैं सिर्फ 5 नीचे 1 हो जाएगा नीचे 1 जरूत नहीं लिखनेगा तो सिर्फ 5 हो गया उसी एक और question है हमारे पास minus minus ये पलस हो जाता है multiply उकर के 5 3 जा 15 और 8 7 जा 56 ये हमारे पास original question है तो इसका multiplicative inverse जो है 56 upon 15 हो जाएगा तो याद रखेंगे multiplicative inverse में क्या करेंगे कि जो भी question रहेगा उसको उलड़ देना है अब एक और question हमारे पास minus 1 into minus 2 upon 5 तो जब multiply करेंगे तो 2 1 जा 2 और minus plus upon 5 तो original question है 2 upon 5 तो इसका multiplicative inverse होगा 5 upon 2 minus 1 का multiplicative inverse क्या होगा देख लेते हैं minus 1 ठीक है और इसको इसके नीचे कुछ नहीं है तो अभी कुछ नहीं तो 1 है तो 1 upon minus 1 पलट देंगे तो कोई फर्ख नहीं पड़ेगा तो minus 1 ही बचेगा तो minus 1 का multiplicative inverse minus 1 ही होगा याद रखिएगा question number 4 हमारे clear हो गया है तो हम चलते है question number 5 के तरफ 5 number question है name the property under multiplication used in each of the following जो जितना भी question दिया है इसमें multiplication used किया हुआ है और इसका property आपको बताना है तो देख सकते हैं ध्यान से कि minus 4 upon 5 into 1 है और फिर 1 into minus 4 upon 5 है और result जो है वो original नमबर है हमने आपको थेवरी में बताया था कि अगर one से अगर कोई जो है जैसे कि a upon b जो है यह once into होता है फिर one into a upon b और result हमारा original नमबर ही रहता है तो यह identity कहलाता है multiplicative इसको हम लोग लिखेंगे multiplicative identity ठीक है तो a upon b into one is equal to one into a upon b is equal to a upon b तो result हमारा original नमबर ही रहेगा one से दुनों तरफ multiply हो जाएगा multiplicative identity अभी जो हम लोग उपर पढ़ रहते वो multiplicative inverse था यह multiplicative inverse है यह अलग है और यह multiplicative identity है यह अलग है अब है next हमारे पास minus 13 upon 17 into 2 upon 7 अब इसको ध्यांस देखते हैं यहाँ जो चीज़ यहाँ पे उसी को उलट करके यहाँ पे लिखा गया है मतलब यह बहुत यह आशान है हम लोग बना चुके है a into b is equal to b into a यह क्या है यह है commutative यह है यह commutative यह commutative property यह ठीक है अब next हमारे पास है 19 by minus 19 by 29 into 29 by minus 90 is equal to 1 अगर 1 होता है तब यह multiplicative inverse है ठीक अब यह अब लोग ज़स्ट उपर पड़े हैं यहाँ पर कि अगर a upon b और इसका उल्टा b upon b का product अगर 1 हो जाएगा तो यह होता है multiplicative inverse तो यहाँ पर हम लोग वही लिखेंगे कि यह a upon b है और यह b upon a है दोनों का जो product है यह 1 है इसलिए यह हो जाएगा multiplicative multiplicative inverse ठीक है आई होब यह clear हो गया होगा तो अब हम लोग मिलते है question number 6 में अब जो है अगर question showman में आ रहा है तो वीडियो को like किजिए नियू है तो subscribe किजिए और share जरूर कर देजिए thank you